हेलो गाइस, हमारे यूट्यूब चैनल कॉमर्स लाइफ पर आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। और आज हम लोग बात करेंगे आज की न्यूज़ की। तो देखिए, आज की जो न्यूज़ है क्या है कि जो प्रमाण पत्र है, प्रमाण पत्रों के लिए अब ऑनलाइन आवेदन, जैसे हमें कोई डॉक्यूमेंट्स बनवाना है तो उसके लिए हम लोग क्या है कि अब ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है उसे प्रारंभ कर दिया गया है। तो थोड़ा सा इसमें डीपली देखते हैं किस तरह की क्या न्यूज़ है। देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है कि किस तरह से काम कर रहा है, जो सिस्टम बनाया गया है। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय प्रशासन ने कोरोना महामारी के समय छात्र छात्राओं को बड़ी राहत दी है। अब छात्र छात्राएँ प्रोविजनल सर्टिफिकेट माइग्रेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर आवेदन करने के बाद ऑनलाइन फ़ीस जमा कर सकते हैं। सर्टिफिकेट बनने के बाद विश्वविद्यालय छात्रों को जानकारी देगा, इसलिए विद्यार्थियों को विश्वविद्यालय में आकर लाइन में लगने की ज़रूरत नहीं होगी। उसके बाद यहाँ पे दिया हुआ है, वहीं वेबसाइट पर पहले ही दिन जो है दो आवेदन आए, मतलब कल उनतीस मई, कल उनतीस मई को ये साइट जो है ऑनलाइन स्टार्ट कर दी गई थी, जो ये प्रोसेस है। तो कल दो एप्लीकेशन आई हैं माइग्रेशन के लिए और प्रोविजनल सर्टिफिकेट के लिए। उसके बाद देखिए क्या दिया हुआ है। रजिस्ट्रार धीरेन्द्र कुमार वर्मा ने बताया कि फ़िलहाल प्रोविजनल सर्टिफिकेट और माइग्रेशन के लिए ऑनलाइन आवेदन की व्यवस्था की गई है। जल्द ही डिग्री और मार्कशीट के लिए की जो जो आवेदन की प्रक्रिया है, इन सभी के लिए भी प्रारंभ कर दी जाएगी। साथ ही साथ जो मैनुअल सिस्टम है वो भी रहेगा। सीसीएसयू की वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन में छात्र को माता-पिता का नाम भरने के साथ-साथ अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी और एक मिनट, जी हाँ, और ईमेल आईडी भी देनी होगी, जिससे विश्वविद्यालय प्रशासन प्रमाण पत्र को स्कैन करके उसके बाद उसकी कॉपी ईमेल आईडी पर भेज सके। रजिस्ट्रार ने बताया कि छात्रों को अपना फ़ोटो, प्रमाण पत्रों की कॉपी भी ऑनलाइन आवेदन के साथ अपलोड करनी होगी। उसके बाद प्रमाण पत्र बनने के बाद विश्वविद्यालय प्रशासन छात्रों को इसकी जानकारी देगा। वहीं लॉकडाउन खुलने के बाद विवि इन प्रमाण पत्रों को कोरियर के माध्यम से घर भिजवाने की व्यवस्था भी करेगा।
उसके बाद एक क्या दिया हुआ है, अभी छात्र समस्या समस, जो छात्र समस्या निवारण केंद्र पर भरते हैं फॉर्म। फिलहाल अगर किसी को जो प्रोविजनल सर्टिफिकेट या माइग्रेशन चाहिए तो उसके लिए जो छात्र समस्या निवारण केंद्र है वो बनाए गए हैं, लेकिन इसके साथ साथ अब ऑनलाइन की जो प्रक्रिया है उसे भी प्रारंभ कर दिया गया है। उसके बाद देखते हैं क्या है दूसरी न्यूज़। देखिए जो पहली न्यूज़ थी वो तो थी प्रमाण पत्र बनाने के संबंध में, और दूसरी जो न्यूज़ है वो है दूसरे जिलों में होगा मूल्यांकन, यानी कि जो कॉपी चेकिंग का काम है वो अब दूसरे जिलों में भी होगा। देखिए इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन है। सीसीएसयू कैंपस के अलावा अन्य जिलों में मूल्यांकन के लिए छः केंद्र छः केंद्र बनाए गए हैं। इन केंद्रों पर प्राचार्य मूल्यांकन समन्वयक होंगे और कैंपस से बार कोडिंग होने के बाद इन सेंटरों पर कॉपियां भेजी जाएंगी। साथ ही कैंपस में शुक्रवार से चारों केंद्रों पर मूल्यांकन जो है शुरू हो गया है और जो ओएमआर है उसकी चेकिंग भी शुरू हो गई है। उसके बाद देखिए क्या दिया हुआ है, यहाँ पे तो यही दिया हुआ है कि जो है कहाँ कहाँ सेंटर बनाए गए हैं, तो हम लोग थोड़ा देख लेते हैं। रजिस्ट्रार धीरेन्द्र कुमार वर्मा ने के मुताबिक गाजियाबाद के M H M M H college में, और दूसरा है बुलंदशहर में, और गौतम बुद्ध, और उसके बाद है मुजफ्फरनगर, ठीक है, जहाँ पर कॉपियाँ चेकिंग होने का काम चल रहा है। उसके बाद दे रखा है, देखिए जो थोड़ा सा ये भी देख लेते हैं, जो न्यूज़ है बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि 20 जून से हो सकती हैं परीक्षाएं। परीक्षा को लेकर फिर से तैयारी करनी शुरू हो गई है। ये बताया जा रहा है कि लगभग 20 जून के आसपास परीक्षाएं प्रारंभ की जा सकती हैं। 22 फरवरी से परीक्षाएं स्टार्ट हो चुकी थी, लेकिन आप सब लोगों को पता है <clears throat> कि 18 मार्च को परीक्षाएं बंद हो गई थी। अब विश्वविद्यालय ने फाइनल ईयर की परीक्षाएं 20 जून को कराने की प्लानिंग की है कि 20 जून से जो फाइनल ईयर वाले हैं उनकी परीक्षाएं प्रारंभ कर दी जाएं। उसके बाद देखते हैं तीसरी न्यूज़। देखिए जो तीसरी और आज की जो अंतिम जानकारी है, जो सूचना है, जो न्यूज़ है वो ये है कि सीसीएसयू ने सहारनपुर राज्य विश्वविद्यालय को दिए 100 करोड़। देखिए आप सभी को जानकारी होगी कि सहारनपुर में यूनिवर्सिटी बनने जा रही है, तो उस यूनिवर्सिटी को सीसीएस कैंपस ने 100 करोड़ रुपए दिए हैं। थोड़ा सा इसमें देख लेते हैं क्या है। सहारनपुर राज्य विश्वविद्यालय को चलाने के लिए सीसीएस ने 100 करोड़ रुपए के फंड अपने फंड से दिए हैं। कैंपस में शुक्रवार को हुई वित्त समिति की ऑनलाइन बैठक में इस प्रस्ताव पर मोहर लगा दी गई है। उसके बाद देखिए, इसमें बताया गया है कि कहाँ कहाँ किस तरह से काम करेगी। चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबंधित नौ जिलों में अभी फ़िलहाल नौ ज़िले आते हैं सी सी एस यू के अंडर में, यू जी पी जी एवं जो ट्रेडिशनल वगैरह और प्रोफेशनल कोर्सेज चल रहे हैं। उसके बाद इनमें एडिड कॉलेजों की संख्या अगर देखें तो पचास है, राजकीय दस कॉलेज हैं, नौ जिलों में सेल्फ फाइनेंस और प्रोफेशनल कॉलेजों की संख्या साढ़े छः सौ के आसपास है। इन कॉलेजों में पाँच लाख से अधिक छात्र छात्राएँ पढ़ते हैं। ऐसे में विश्वविद्यालय पर जो सी सी एस यू है, काम का बोझ बहुत अधिक रहता है। अब अब क्या होगा, सहारनपुर राज्य विश्वविद्यालय के शुरू होने से शामली, सहारनपुर और मुजफ्फरनगर के जो भी कॉलेज हैं, चाहे ग्यारह तो एडिड, नौ राजकीय और दो सौ से अधिक जो सेल्फ फाइनेंस कॉलेज हैं, वो इस सहारनपुर की जो यूनिवर्सिटी होगी उसके अंडर में आ जाएंगे। ठीक है, कितने ज़िले हैं यहाँ पर? तीन। एक बार फिर से देख लेते हैं, शामली, मुजफ्फरनगर और सहारनपुर। ठीक है, तो ये कॉलेज इनके अंडर में आ जाएंगे। लेकिन अभी इस पर काम चल रहा है। अभी फ़िलहाल इस साल जो एडमिशन होंगे वो सहारनपुर जो विश्वविद्यालय चलने वाला है उसके पोर्टल से ना होकर के सीसीएस के जो पोर्टल है वहीं से होंगे। ठीक है, उस पर अभी काम चल रहा है। सहारनपुर राज्य विश्वविद्यालय का जो पोर्टल है अलग बनेगा, उस पर तीन एडमिशन हुआ करेंगे तीन जिलों के, सहारनपुर, मुजफ्फरनगर और शामली। ठीक है गाइस, ये थी आज की न्यूज़। आई होप कि आपको अच्छी लगी होगी। प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि आपको जो भी सीसीएस से संबंधित जानकारी है समय पर मिलती रहे। ठीक है, थैंक्स फॉर वॉचिंग।